नमस्कार दोस्तों, आज की worksheet है कक्षा छः से आठ की worksheet संख्या पचास, दिनांक एक September 2020 को आपके पास आ गई थी, यह आने वाली है। तो इसमें जो मेन चीज़ आपको बता देते हैं, गुणनखंड के बारे में दे रहे हैं। गुणनखंड क्या होता है, देखिए इन्होंने एक उदाहरण दे देकर समझा रखा है, समझ लेते थोड़ा सा पढ़ लेते हैं इसको worksheet को पहले, फिर आपको जिसमें अभ्यास के प्रश्न है वो करवा देंगे। हमारी कक्षा में चौबीस विद्यार्थी हैं। एक दिन अध्यापिका ने कहा कि सभी इस प्रकार पंक्तियाँ बनाऊं कि हर पंक्ति में बराबर विद्यार्थी हों। ठीक है, पंक्तियाँ होती है लाइन। हमने छः छः विद्यार्थियों की चार पंक्तियाँ बनाई, भाई छः विद्यार्थी एक पंक्ति में आ गए। ठीक है, छः दूसरी में, छः तीसरी में, छः चौथी में, कितने हो गए? छः छः बारह, छः अठारह, छः चौबीस हो गए। ऐसे ही एक विद्यार्थी ने क्या किया, चार चार की पंक्तियाँ बना ली, चार एक में, चार एक में, चार एक पंक्ति में, चार एक में, चार एक में, ऐसे ही छः पंक्तियाँ बना ली, उनमें भी चौबीस हो गए। अध्यापिका ने कहा हाँ बहुत से तरीके हो सकते हैं, बारी बारी से कई तरीके सामने आए। तो ये तरीके इन्होंने दे रखा है, जैसे एक पंक्ति में चौबीस विद्यार्थी, भाई एक ही लाइन हो जाए और उसमें लगातार चौबीस खड़े कर दें। ठीक है, दूसरा दो पंक्तियाँ और बारह बारह विद्यार्थी, देखिए दो पंक्तियों का नीचे दिया हुआ है, ये देखिए। ठीक है, दो पंक्तियाँ हैं, ये नीचे वाली हम बता देते हैं, ये दो पंक्तियाँ हैं, एक पंक्ति दूसरी पंक्ति, ऊपर वाली में बारह है, नीचे वाली में बारह है। ठीक है, तो क्या हो गया, बारह और बारह कितना हो गया, चौबीस, या क्या करें बारह गुणा दो चौबीस। ठीक है, तो ऐसे ही और भी पंक्तियाँ दे रखी हैं, चार पंक्ति छः विद्यार्थी, इन छः चौका चौबीस हो जाएंगे, बारह पंक्ति दो विद्यार्थी, बारह दूनी चौबीस, चौबीस विद्यार्थी टोटल आना चाहिए। ऐसी तीन पंक्ति आठ विद्यार्थी, तीन अट्ठा चौबीस विद्यार्थी हो जाएंगे, और छः पंक्ति चार विद्यार्थी, छः चौका चौबीस हो जाएंगे। ठीक है, कुछ इसने दे भी रखी है। इधर देखिए आपके पास यहाँ पे इस पंक्ति में कितने छः, अगली में छः, इसमें छः, इसमें छः, तो कितने हो गए आपके छः छः बारह छः अठारह छः चौबीस विद्यार्थी हो गए। यह सीधा मतलब है छः गुणा क्या कर दो चार, छः चौका कितना हो गया चौबीस। और यहाँ पे <clears throat> यहाँ पे इसका कहने का मतलब ये है, इधर आइए, तो हमने जाना कि एक गुणा चौबीस करते हैं तो चौबीस आता है, लेकिन चौबीस को हम भाग कर सकते हैं एक से भी, चौबीस आना है। ऐसे बारह गुणा दो करेंगे चौबीस आना है, बारह दूना चौबीस, और चौबीस को हम दो से भाग करेंगे तो बारह आ जाएगा, और चौबीस को हम बारह से ही भाग कर सकते हैं तो दो आना है। इसका कहने का मतलब साफ साफ ये है, एक गुणनखंड वो संख्या होती है जो दी गई संख्या को पूरा विभाजित कर दे।
ठीक है, जैसे चौबीस के सभी गुणनखंड क्या है, एक दो तीन चार छः आठ बारह चौबीस, तो ये सारी संख्याएँ चौबीस को भाग भी करेंगी, ये ध्यान रखना आपको। गुणनखंड वह संख्या होती है जो दी गई संख्या को भाग भी कर दे, जिसके गुणनखंड निकाल रहे हैं वो उस संख्या को भाग भी करेगी, ध्यान देना है। चलिए और देखते हैं नीचे इसमें क्या दिया है। ये आगे क्वेश्चन आ गया, आइए कुछ और संख्या गुणनखंड करें। बयालीस, साठ, पचपन, सैंतालीस और अठानवे के आपको करने हैं, ये हम सिखा देते हैं आपको कॉपी पेन की सहायता से। ठीक है, जो गुणनखंड आप समझ गए होंगे, गुणनखंड ऐसी संख्या होती है, ठीक है, जो दी गई संख्या को भाग कर दे, ऐसे होते हैं गुणनखंड। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं आपका क्वेश्चन। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। इसमें सबसे पहले है हमें बयालीस के क्या निकालने हैं, गुणनखंड निकालने हैं। तो जब भी बयालीस के गुणनखंड निकालने हैं तो आपको क्या करना है, एक से स्टार्ट कर देना है। ठीक है, देखिए तो आपको क्या करना है, जैसे बयालीस है तो बयालीस पहले एक से गुणा करना है, एक सभी का गुणनखंड होगा, ध्यान रखना। ठीक है, बयालीस एक कम कितना होता है, बयालीस। ठीक है, ऐसे ही आगे हमें पता है ये दो से ही भाग जाएगा, ये आपको देखना पड़ेगा दो से भाग जा रहा है नहीं, तो दो को किससे गुणा करें कि बयालीस आ जाए, इक्कीस से, इक्कीस दूनी बयालीस। ऐसे ही तीन को किससे गुणा करें कि बयालीस आ जाए, चौदह से, और चार को किससे गुणा करें बयालीस आ जाए, तो ऐसा कोई होगा नहीं आपके पास, और ये पाँच भी नहीं होगा भाई, पाँच को गुणा करने से कितना आ जाए, बयालीस आ जाए, नहीं होगा। और छः से, हाँ छः से हो जाएगा, तो छः से किससे गुणा करें बयालीस है, छः सता बयालीस। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं, सात, सात को किससे गुणा करें बयालीस आ जाए, छः से। ठीक है, ये ट्रिक है, यहाँ पे आके आपको रुक जाना है, अब रिपीट नहीं करना है। ठीक है, अब रिपीट नहीं करना है। तो अब ये वाले जो स्टेप हैं आपके, ये इसके गुणनखंड देंगे। देखिए कैसे, यहाँ से स्टार्ट हो जाओ, तो देखिए बयालीस के गुणनखंड, बयालीस के गुणनखंड, देखिए यहाँ स्टार्ट हो जाओ, एक, एक सभी का गुणनखंड होता है, ध्यान रखना, एक सभी में आएगा, दो, अगला तीन, छः, फिर सात, सात सॉरी इधर चले जाएगा, इधर लेना नहीं है ना, इधर चले जाओ, फिर सात, फिर कितना है चौदह, फिर है इक्कीस, फिर है बयालीस। तो ये इसके गुणनखंड हो जाएंगे, ठीक है। एक, दो, तीन, छः, सात, चौदह, इक्कीस और बयालीस, ठीक है। ऐसे अगले के देखते हैं, थोड़ा सा आपको ट्रिक और अच्छी याद हो जाएगी। जैसे साठ के निकालने हैं हमें गुणनखंड, तो क्या करना है, साठ एकम साठ, ये तो सभी का होता है। अब हमें पता है साठ को ती, दो को तीस से गुणा करेंगे तो भी साठ आ जाएगा, और तीन को बीस से गुणा करेंगे तो भी साठ आएगा, चार को पंद्रह से गुणा करेंगे तो भी साठ आएगा। यहाँ बढ़ाते जाना आपको, और ऐसा बढ़ाना कि गुणा आ जाए उनकी साठ। किससे गुणा करें, बारह से कितना आ जाएगा साठ। अब छः से गुणा करेंगे तो कितना आ जाएगा साठ। ऐसे ही आगे बढ़ते हैं, सात से भाग, सात से कोई ऐसा आएगा नहीं, गुणा करने पे साठ दे दे ये आएगा नहीं, आठ से नहीं आएगा, नौ से नहीं आएगा, दस से फिर आ जाएगा। तो दस से गुणा करेंगे कितना आ जाएगा आपका साठ। तो मैंने बताया था ना, जब ये आपस में एक्सचेंज हो जाए, छः इधर आ जाए दस इधर आ जाए, ऐसे पहले वाले में था छः इधर आ गया था सात उधर, जब चेंज हो जाए तब छोड़ देना है, ठीक है, आपका टाइम बच जाएगा, ठीक है। तो ये छोड़ देना है। तो अब यहाँ से स्टार्ट करते हुए इसके गुणनखंड लिख देंगे। तो साठ के गुणनखंड क्या हो जाएंगे, यहाँ स्टार्ट कर दो एक, अगला दो, तीन, चार, पाँच, छः, यहाँ के रुक जाओ, अब यहाँ आ जाओ, ठीक है, दस, बारह, पंद्रह, बीस, तीस, साठ, बीस, तीस और साठ, ये इसके क्या हो जाएंगे, गुणनखंड हो जाएंगे, है ना जी। चलिए आगे बढ़ते हैं तीसरे की तरफ। पचपन के निकालने जैसे हमें, तो पचपन को क्या कर देंगे, पचपन गुणा एक, एक तो सभी का होता है गुणनखंड, ठीक है। फिर जी दो से भी भाग जा रहा है, आपको दो से भाग जाने का मतलब कोई ऐसी संख्या नहीं होगी भाई जिसको गुणा करें उससे और पचपन आ जाए, नहीं होगी। तीन से भी नहीं होगी, चार, पाँच, पाँच होगी ऐसी संख्या भाई, किससे गुणा करें, ग्यारह से, कितना आ जाए पचपन आ गया, ग्यारह पंच पचपन। अब आगे छः, छः से गुणा करें एक संख्या को, क्या आ जाए पचपन आ जाए, ऐसी भी कोई संख्या नहीं है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, हम्म, आगे गणित ग्यारह आ जाएगी, ठीक है। ग्यारह को पाँच से गुणा करेंगे कितना आ जाएगा, पचपन आ जाएगा। तो यहाँ आपको रुक जाना है, मैंने बताया था ना, ये जब पलट जाए तो रुक जाना है, ये वाला स्टेप नहीं लेना है। अब पचपन के गुणनखंड क्या हो जाएंगे आपके, यहाँ से स्टार्ट हो जाओ, एक, पाँच, फिर यहाँ आ जाओ, इसके बाद यहाँ आना है ग्यारह और फिर पचपन, ये इसके गुणनखंड हो जाएंगे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। हमें निकालने हैं सैंतालीस के गुणनखंड। ठीक है, ध्यान रखना गुणनखंड ऐसी संख्या होती है। अब ये ऐसी संख्याएं हैं जो इसको भाग करेंगी। ठीक है, देखो एक से ही भाग जा रहा है, पाँच से भी जा रहा है, ग्यारह पंजे पचपन, ग्यारह से जा रहा है, ग्यारह पंजे पचपन और पचपन से तो जाएगा ही जाएगा। तो एक तो एक और स्वयं वह संख्या, हमेशा सभी संख्याओं का गुणनखंड होती है। अब हमें सैंतालीस का निकालना है, तो हमें पता है सैंतालीस का करो भाई, सैंतालीस एक कम सैंतालीस, एक तो एक हो गया, फिर ये आगे किसी से भाग नहीं जाएगा, दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह ऐसे करते करते छियालीस सैंतालीस किसी से नहीं जाएगा, आगे जाएगा सैंतालीस से भाग जाएगा, सैंतालीस गुणा एक सैंतालीस आ गया। ठीक है, तो अब ध्यान से देखो, ये रिपीट हो गया, ये तो हमें लेना नहीं है। अब इसके गुणनखंड क्या हो जाएंगे, एक तो ये हो जाएगा और एक ये, तो क्या हो जाएंगे सैंतालीस के गुणनखंड, एक तो एक हो गया और एक सैंतालीस खुद। ठीक है, तो ऐसी संख्याओं को हम अभाज्य संख्या बोलते हैं, ये भी आप ध्यान रखो। जो संख्याएं स्वयं से भाग जाएं और एक से, ऐसी संख्याओं को अभाज्य संख्या बोलते हैं। ठीक है, तो जो संख्या किसी से भाग नहीं जा रही उनका गुणनखंड क्या होता है, एक होगा और स्वयं वह संख्या होगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे आपको किसका निकालना है, इसका निकालना अट्ठानवे का। चलिए अट्ठानवे का स्टार्ट कर लेते हैं। अब अट्ठानवे का देखिए, आपको पता है एक तो होगा ही होगा, तो अट्ठानवे गुणा एक अट्ठानवे, आपको पता है। देखो संख्याएं चेक करनी हो तो दो से तीन से चार पाँच के नियम होते हैं ना, जो डायरेक्ट नियम, जैसे पीछे का अंक आठ है तो हमें पता है आठ दो से भाग जा रहा है तो पूरी संख्या भाग जाएगी, तो इसका मतलब ये गुणनखंड होगा इसका। तो किससे गुणा करें, उनचास से कितना आ जाएगा अट्ठानवे, उनचास दूनी अट्ठानवे। ऐसे ही और देखो तीन से कैसे चेक करते हैं, इनके अंकों का जोड़ तीन से भाग जाना चाहिए। नौ और आठ कितना हो गया सत्रह, सत्रह तीन से भाग नहीं जा रहा तो ये सही संख्या नहीं जाएगी। अब चार से, चार से चली जाएगी, चार दूनी आठ, चार से भी नहीं जाएगी, पाँच से भी नहीं जाएगी, पीछे का अंक जीरो या पाँच नहीं है। ये नियम होते हैं आपके पहली कक्षा में आए हैं, या आप चेक करके देख सकते हो। छः से भी नहीं जाएगी, जब दो और तीन से नहीं जा रही, दो से तो जा रही, तीन से भी नहीं जा रही ना, तो छः से भी नहीं जाएगी, सात से चली जाएगी। ठीक है, तो आपका अगला अंक क्या आ जाएगा सात। ठीक है, तो चौदह सत्ते अठानवे होता है।
सात से गई, आगे आठ से भी नहीं जा रही, नौ, दस, ग्यारह, बारह से भी नहीं जाएगी, तेरह, चौदह से चली जाएगी आगे, ठीक है, चौदह सत्ते अठानवे। अब मैंने बताया था जब भी आपका क्या हो जाए, चेंज हो जाए, बदल जाए, आगे पीछे आ जाए तो छोड़ देना है। अब लिख दो गुणनखंड, अठानवे के गुणनखंड, तो क्या होंगे अठानवे के गुणनखंड? यहाँ से स्टार्ट हो जाओ, एक, दो, ये तो था नहीं, सात, फिर इधर चले जाओ चौदह, फिर उनचास और फिर आखिरी अट्ठानवे। तो ये इसके गुणनखंड आ जाएंगे, ठीक है। समझ में आ गया? ना समझ में आया तो आप कमेंट सेक्शन में डाल देना, कुछ भी समझ में ना आया हो। और वीडियो अच्छे लगे हो तो वीडियो को शेयर करें और वीडियो को लाइक अवश्य करें। और मैं दोबारा बता देता हूँ, गुणनखंड ऐसी चीज़ें होती हैं जो ये ऐसी संख्याएं हैं जो इस संख्या को भाग करेंगी, ये आपके दिया हुआ ऊपर, ठीक है, गुणनखंड की डेफिनेशन में। ऐसे गुणनखंड का मतलब ऐसे टुकड़े, और इनकी आपस में गुणा करेंगे, चौदह की दो से ऐसे <clears throat> गुणा करेंगे, चौदह की सात से, दो की उनचास से, तो ये अठानवे दे देंगे, ठीक है। चलिए आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपके साथ अगली वीडियो में नई worksheet के साथ। Thanks for watching, bye bye friends.